Hello friends, welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल्स में बात करने वाले हैं कि आपको बजाज पल्सर एन एस 125 को परचेस करना चाहिए या फिर आपको mt 125 के लिए वेट करना चाहिए। आप लोग काफ़ी ज़्यादा पूछ रहे थे इसके रिगार्डिंग, तो फाइनली फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपके जितने भी डाउट्स है वो सब क्लियर होने वाली है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दें, आपके जितने भी डाउट्स है वो सब इस वीडियो में क्लियर होने वाली है। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हैं, बजाज ने भी रिसेंटली अपनी एन एस सीरीज़ की एक न्यू ऑफरिंग को इंडियन मार्केट में लॉन्च किया है, जिसका कि नाम बजाज ने रखा है Bajaj N S one twenty five. और 125 सीसी में देखा जाए फ्रेंड्स तो काफ़ी अच्छे लुक्स के साथ ये बाइक आ रही है। तो ऐसे में काफ़ी लोग कंफ्यूज्ड है कि क्या यामाहा की MT 125 Indian market में आएगी और अगर आएगी तो कब तक आएगी, हमें उसका वेट करना चाहिए या नहीं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स बात करना चाहेंगे प्राइसिंग के बारे में। आपकी एन एस जो है वो लगभग में आपको मतलब वन लाख टेन से फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के अप्रॉक्स में ऑन रोड देखने को मिल जाती है। और अगर हम बात कर लेते हैं mt 125 की, तो वो फ्रेंड्स एक प्रीमियम सेगमेंट की ऑफरिंग है यामाहा की तरफ से। जैसे कि आप जानते हैं mt 15 वो भी 155 सीसी सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी प्रीमियम है। तो ऐसे में mt 125 भी जो आएगा उसका जो प्राइसिंग रहेगा वो अभी जितने भी 125 सीसी सेगमेंट की बाइक्स आ रही है उनसे ज़्यादा ही रहेगा। और उसमें जो आपको इंजन वगैरह भी कंपनी ऑफर करेगी वो भी फ्रेंड्स काफ़ी यहाँ पे मतलब आप बोल सकते हैं कि अच्छा इंजन रहेगा। जैसे कि आप जानते हैं अभी एन एस में जो आपको इंजन मिल रहा है वो 124.4 सीसी का four stroke S O H C two valve air cool D T S I electronic carburettor के साथ देखने को मिलता है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है ट्वेल्व बी एच पी के अप्रॉक्स में और टॉर्क प्रोड्यूस करता है इलेवन एन एम के अप्रॉक्स में। और वहीं पे अगर हम mt 125 का बात करते हैं तो उसमें आपको 124.7 सीसी का single cylinder four stroke liquid cooled four valve engine देखने को मिलेगा, जो कि लिक्विड कूलिंग के साथ आएगा। और उसमें आपको फोर बल्ब्स भी देखने को मिलेंगे। और उसका जो पावर है वो आपको लगभग में फोर्टीन बी एच पी के अप्रॉक्स में और टॉर्क जो है वो 11.5 एन एम के अप्रॉक्स में देखने को मिलेगा। और वो सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ आएगा। तो यहाँ पे अगर आप पावर वगैरह और इंजन वगैरह को देखते हैं तो काफ़ी अच्छा इंजन आपको मिलने वाला है mt 125 में, जो कि आपको आप बोल सकते हैं अभी सेम आपको mt 15 में इंजन मिलता है, फोर वाल्व वाला इंजन, वही कंपनी आपको इसमें भी ऑफर करेगी। और फ्रेंड्स इसका जो इंजन है वो काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड रहेगा। तो यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं दोनों का, तो दोनों के इंजन में काफ़ी डिफरेंस रहने वाला है। दोनों की लाइटिंग सेटअप में भी काफ़ी डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आपको एन एस में हेलोजन में ही लाइट्स देखने को मिलता है और आपको mt में पूरा एल ई डी में लाइट्स देखने को मिलता है, जिसमें कि एल ई डी में डी आर एल्स आता है और एल ई डी में एक प्रोजेक्टर लाइट आता है। और वहीं पे उसका टेल लाइट जो है दोनों में ही आपको एल ई डी में देखने को मिलता है, इंडिकेटर्स आपको दोनों में ही बल्ब में देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पे बात करते हैं लाइटिंग वगैरह के सेटअप के बारे में, तो mt जो है वो ज़्यादा मॉडर्न लगता है देखने में एज़ कंपेयर टू एन एस के कंपैरिजन में अगर आप देखते हैं। और वहीं अगर मीटर कंसोल को भी आप देखते हैं तो mt का जो मीटर कंसोल है वो आपको फुल्ली डिजिटल मिलता है, जो कि आपको सेम अभी कंपनी mt 15 में ऑफर कर रही है। और एन एस में आपको वही मीटर कंसोल देखने को मिलता है जो कि अभी कंपनी आपको एन एस वन सिक्सटी और एन एस टू हंड्रेड में ऑफर करती है, जो कि सेमी डिजिटल मीटर कंसोल है। तो मीटर कंसोल के मामले में भी यहाँ पे mt जो है वो आगे रहने वाला है। और अगर हम बात कर लेते हैं टायर वगैरह के प्रोफाइल के बारे में, तो mt का जो टायर है वो भी आपको वाइट देखने को मिलता है, हंड्रेड बाई एटी का सेवनटीन इंच का और रेयर में वन फोर्टी बाई सेवेंटी का सेवनटीन इंच का।
और एन एस में आपको काफ़ी पतले टायर देखने को मिलते हैं उसके कंपैरिजन में आपको फ्रंट में एटी बाई हंड्रेड का सेवनटीन इंच का और रियर में हंड्रेड बाई नाइन्टी का सेवनटीन इंच का टायर मिलता है, जो कि देखा जाए तो एम टी वन ट्वेंटी फाइव के कंपैरिजन में पतले हैं। और कंपनी फ्रेंड्स यहाँ पे देखा जाए तो एम टी वन ट्वेंटी फाइव में काफ़ी कुछ प्राइस कट करके ऑफर करेगी। जैसे कि फ्रेंड्स आपको इंटरनेशनल मॉडल में यूएसडी फोक्स मिलता है फ्रंट में, बट आपको इंडियन मॉडल में फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक्स देखने को मिलेगा और एनएस में भी आपको टेलीस्कोपिक फोक्स ही कंपनी ऑफर करती है। और अगर mt का रेयर का बात कर लेते हैं तो उसमें आपको मोनोसॉक्स मिल जाता है, एनएस में भी आपको मोनोसॉक्स देखने को मिलेगा। तो सस्पेंशन में ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पे नहीं रहेगा, दोनों बाइक का जो सस्पेंशन है वो लगभग में आप बोल सकते हैं सेम ही परफॉर्मेंस आपको डिलीवर करेगा। और अगर हम बात कर लेते हैं ओवरऑल, तो ओवरऑल फ्रेंड्स यहाँ पे काफ़ी अच्छा आपको एक प्रोडक्ट देखने को मिलेगा यामाहा की तरफ से। जैसे कि फ्रेंड्स अभी आप जानते होंगे यामाहा के पास कोई भी प्रोडक्ट नहीं है 125 सीसी सेगमेंट में जिससे कि वो कंपटीशन में अभी सर्वाइव कर पाए। जैसे कि अभी बजाज के पास एनएस है, पल्सर है, होंडा के पास भी फ्रेंड्स अभी एसपी है, साइन है, हीरो के पास भी अपनी ग्लैमर वगैरह है, सुपर स्प्लेंडर है, बट यामाहा के पास अभी कोई भी प्रोडक्ट नहीं है 125 सीसी सेगमेंट में। तो ऐसे में चांसेस काफ़ी ज़्यादा है कि आपको mt देखने को मिलेगा। बट अब इस ईयर में तो उसके लॉन्च होने के चांसेस नहीं है, क्योंकि अभी कंपनी ने रिसेंटली अपनी एक बिल्कुल ही न्यू बाइक का ऑफर अभी किया है इंडियन मार्केट में। कुछ उसके टीजर्स वगैरह अभी लीक हुए हैं, इमेजेस वगैरह, जिसका कि नाम कंपनी ने रखा है एफ जेड एक्स। तो अभी इस ईयर तो अब चांसेस नहीं है क्योंकि कोविड वगैरह भी अभी काफ़ी स्प्रेडेड है। तो ऐसे में नेक्स्ट ईयर तक काफ़ी चांसेस है कि आपको mt देखने को मिल जाए। और तो आप चाहें तो थोड़ा आप वेट कर सकते हैं, आपको नेक्स्ट ईयर में काफ़ी चांसेस है स्टार्टिंग स्टार्टिंग में कि आपको M T one twenty five company launch कर दे या वन ट्वेंटी फाइव सी सी में कोई ना कोई बाइक आपको ज़रूर देखने को मिलेगी यामाहा की तरफ से नेक्स्ट ईयर में। तो अगर आप चाहते हैं तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, बट अगर आपको अभी तुरंत में लेना है तो आप एन एस को परचेस कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी ऑफरिंग है प्राइस के हिसाब से। तो होप करता हूँ फ्रेंड्स आपके जितने भी डाउट्स होगी इन बाइक्स को लेकर वो क्लियर हो गई हो। अगर फिर भी आपको कुछ पूछना हो तो आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए I am Satyam Gupta signing off. Thank you friends.